Amravati शहर में गर्मियों के प्रकोप की वजह से एक और मृत्यु का मामला सामने आया है। मृतक गजानन कृष्णाराव कोल्हे तिरतालीस वर्षीय वृंदावन कॉलोनी में अपने ही घर में सुबह लगभग 12 बजे के करीब मृत अवस्था में पाए गए। बीते दो महीने से मृतक अपनी मां तुड़सा कृष्णाराव कोल्हे इनके घर के बाजू में ही घर में रह रहा था। इनकी पत्नी बीते दो महीनों से अपने ससुराल गई हुई थी, जिसकी वजह से मृतक के दोनों ही बच्चे अपनी दादी के पास रह रहे थे। दो दिन पहले ही मृतक दोपहर की भरी धूप में किसी काम के लिए घर से बाहर निकला था। इसी दौरान उनके ऊपर धूप का प्रकोप पड़ने लगा। घर पहुंचकर उन्होंने अपने बच्चों से अपनी अवस्था बयान की, जिसके बाद उन्हें दवाई भी दी गई। तबीयत थोड़ी ठीक हुई थी, लेकिन दो दिनों से बच्चे अपनी दादी के पास ही रह रहे थे। परीक्षा देने के पहले पहुंचकर देखा तो पता चला कि खाना खाने के लिए जो भोजन गजानन को दिया गया था उन्होंने वह खाया ही नहीं है। बच्चों ने उन्हें उठाने की कोशिश की, तब जाकर पता चला कि उनकी मृत्यु हो चुकी है। मृतक की मां ने उनकी आकस्मिक मौत की शिकायत गाड़गे नगर पुलिस थाना में दर्ज कराई है। पुलिस ने वहां पहुंचकर अपनी तपास शुरू कर दी है।